हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है आप बेहतर होंगे। आप इसके मेरे चैनल को RS COMPETITIVE EXAM को सब्सक्राइब कर ही दीजिए, क्योंकि ये वीडियो आपको अच्छा लगने ही वाला है। आज हम शुरू करेंगे दक्षता मूल्यांकन जांच परीक्षा 2010 में ये हुआ था। उसमें शिक्षण संबंधी काफ़ी अच्छी अच्छी इसमें क्वेश्चन दिया हुआ है। मुझे उम्मीद है इसमें से एक दो प्रश्न जरूर आएगा। इसमें प्रधानाध्यापक में आए या ना आए, मिडिल प्राइमरी स्कूल के लिए प्रधाना, pradhan shikshak का जो होने जा रहा है परीक्षा बीपीएससी का, उसमें ज़रूर आने की संभावना है। चलिए बिना देर, देर किए हुए शुरू करते हैं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। पहला क्वेश्चन कहता है, शालीमार शब्द का अर्थ क्या होता है? सुंदर। दूसरा कहता है, टेबल पर पुस्तकें रखी है, इस वाक्य में पर किस कारक का चिन्ह है? अधिकरण कारक। लघु सिद्धांत कौमुदी रचना है तुलसीदास का। जो क्रिया की विशेषता को बताता है उसे कहते हैं क्रिया विशेषण। सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भृकुटी तानी है, तानी थी। इसमें भृकुटी तानने का अर्थ होगा क्रोधित होना। प्राचीन का, प्राचीन का विलोम हो जाएगा अर्वाचीन। प्राचीन का विलोम हो जाएगा अर्वाचीन। भूल गया है क्यों इंसान कविता के रचयिता कौन है? हरिवंश राय बच्चन। भेड़िया आया शीर्षक कहानी से हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए। ग्राम चैत्य शीर्षक पाठ से किस वृक्ष का वर्णन है? आम का। चलिए फिर करते हैं दस नंबर। दस नंबर कहता है अनुगृहीत का अर्थ है कृपा का आभार मानने वाला। कागजी घोड़े दौड़ाना, व्यर्थ का काम करना। ग्यारह कथा निम्नलिखित में उच्चारण स्थान की दृष्टि से गलत जोड़े को बताइए। गलत जोड़ा हो जाएगा मूर्धा। चार। नचिकेता ने प्रथम वर क्या मांगा था? आत्मा की जानकारी।
चौदह कहता है याचना नहीं अब रण होगा, ये कृष्ण की चेतावनी है, कृष्ण की चेतावनी है। आहा आम बहुत मीठा है, विस्मयादि आहा। महात्मा गांधी के अनुसार धर्म का अभिप्राय है, धर्म का अभिप्राय है आत्मज्ञान से, तीन नंबर। उसके बाद सत्रह नंबर, सत्रह नंबर कहता है आज शीला तथा उसकी सहेली आने वाली है, इसमें सर्वनाम हो जाएगा उसकी। सिरचन किस पाठ का पात्र है? ठेस। अंगुलीमाल ने कौन सी प्रतिज्ञा की थी? एक हजार लोगों की हत्या करने की, एक नंबर। जीवन का झरना कविता के कवि कौन है? बीस नंबर गोपाल सिंह नेपाली। निम्नलिखित में से गलत संधि विच्छेद तीसरा संलग्न। जातिवाचक संज्ञा गाय। फिर करते हैं इक्कीस नंबर, अनुराग में कौन सा उपसर्ग है? उपसर्ग जो पहले लगता है और प्रत्यय जो बाद में लगता है, तो अनु तो अनु उपसर्ग हो, हो जाएगा एक नंबर। प्रत्यय जो बाद में तो ईक हो जाएगा तीन नंबर। पच्चीस नंबर, पच्चीस का हो जाएगा किशोर भारती चार नंबर। एक्स बटे सात बराबर तीन, एक्स बटे सात बराबर तीन, तो एक्स बराबर हो जाएगा सात गुना तीन बराबर इक्कीस। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसका आंसर हो गया हमारा इक्कीस। त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री, त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 डिग्री। नौ लाख बारह हजार एक सौ दो, दो नंबर हो जाएगा इसका। बढ़ते क्रम में, तो बढ़ते क्रम में हो जाएगा एक नंबर। तीस, एक गाय के चार पैर हैं, पंद्रह हो जाएगा साठ आंसर हो जाएगा। छः सैकड़ा इकाई six seven five, six seven में छः का स्थानीय मान साठ। वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा को व्यास कहते हैं। तैतीस, चौंतीस, चौंतीस का आंसर हो जाएगा अधिकतम मान वाला एक बटे आठ। पैंतीस, अंगूठा और तर्जनी के बीच समान कोण, इसमें सबसे बड़ा है हो जाएगा छत्तीस पहला जीरो दशमलव पाँच, दो बटे तीन प्लस चार बटे छः का मान हो जाएगा ए चार बटे तीन। एक सौ इक्कीस किसका वर्गमूल है? ग्यारह का वर्गमूल होता है एक सौ इक्कीस। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या तीन। एक अभाज्य संख्या किसे कहते हैं? चालीस नंबर, एक नंबर हो जाएगा जो एक से या स्वयं से कटे। ढोलक नारंगी से इसमें हो जाएगा आकृति बक्सा। चलिए फिर कहता है बयालीस नंबर, बयालीस नंबर कहता है हो जाएगा बड़ा छोटा दिखाना है, बयालीस नंबर हो जाएगा दूसरा। बारह बटे सौ को दशमलव में तो जीरो दशमलव एक दो हो जाएगा। दिए गए त्रिभुज में बी कितने डिग्री का है? साठ डिग्री का है। बारह औजार बनाने में एक मशीन पाँच घंटे लेती है तो बीस घंटा में यानी चार गुना हो गया, तो उधर भी चार गुना हो जाएगा, बारह चौ अड़तालीस, चार सौ अस्सी। फिर कहता है रक्षाबंधन का त्यौहार हो जाएगा पूर्णिमा को। कौन सर्वाहारी? मनुष्य सर्वाहारी है, सब कुछ खाता है, मीट मछली सब्जी साग सब खाता है। चलिए इसके बाद अब करते हैं करो या मरो का नारा महात्मा गांधी। करो या मरो का नारा किसने दिया? महात्मा गांधी का दिए थे। जड़ मिट्टी से क्या करता है? दूसरा नंबर खनिज एवं लवण। किस पदार्थ का उपयोग कीटाणुओं को मारने के लिए किया जाता है? Potassium permanganate. भारत के राष्ट्रपति कितने वर्षों के लिए? पाँच वर्ष के लिए। आंवला में कौन से विटामिन सी? आंवला में विटामिन सी सबसे ज़्यादा। किसी देश में स्थानीय मान ग्रीनविच टाइम। बल्ब में लगा होता है फिलामेंट टंगस्टन का, चार हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड पर यह गलता है, हाई मेल्टिंग पॉइंट है। फिर इसके बाद है कहता है कि समुद्र जल खारा क्यों होता है? लवण घुला हुआ रहता है, लवण घुला हुआ रहता है, इसके कारण खारा होता है। विद्युत धारा मापने मीटर। खिलजी वंश के संस्थापक अलाउद्दीन खिलजी। पोलियो किस सूक्ष्म जीव? जीवाणु। पोलियो होता है जीवाणु। फिर है बक्सर का युद्ध, बक्सर का युद्ध सत्रह सौ चौंसठ में। आलू का परिवर्तित रूप किसका परिवर्तित रूप है? तना का।
बासठ कहता है पर्यावरण दिवस पाँच जून। शेर शाह का मकबरा सासाराम। किस सूर्योदय का देश जापान, सूर्योदय का देश जापान और सूर्यास्त का देश नॉर्वे। इनमें से कौन धातु नहीं है? सोडियम। दूरी के अनुसार सूर्य के सबसे नज़दीक बुध। विटामिन डी की कमी से रिकेट्स। किसने कहा था स्वराज हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है? बाल गंगाधर तिलक का एक मशहूर है ये। ब्रेल लिपि, ब्रेल लिपि हम लोग सबको जानते हैं। ब्रेल लिपि है अंधों के लिए पढ़ने का एक तकनीक है ये। गौतम बुद्ध को बोध गया में किस वृक्ष के नीचे? बोधि वृक्ष के नीचे, बोधि वृक्ष के नीचे। अच्छा, यदि कक्षा में कोई छात्र भयवश प्रश्न जानते, उत्तर जानते हुए भी ठीक तरह से नहीं दे पाता है तो आप उसे क्या कहें करेंगे? उसे हम भय के मूल कारणों को जानेंगे कि वो किस कारण से डरता है। चलिए उसके बाद बहत्तर कहता है, बहत्तर कहता है जो अध्यापक अपने कर्तव्य की उपेक्षा करके अपने अधिकारियों को प्रसन्न करने में लगे रहते हैं वे प्रायः लाभान्वित होते हैं और अपने साथियों से आगे बढ़ जाते हैं। ऐसे परिवेश में आप क्या करेंगे? ऐसे परिवेश में लाभ हानि की चिंता किए बिना अपने कर्तव्य का पालन करते रहेंगे। चार नंबर। उसके बाद तिहत्तर, तिहत्तर के कहता है आपके विचार से विद्यालय में छात्रों के शैक्षणिक भ्रमण का प्रबंध करना आवश्यक है क्योंकि इससे छात्रों को प्रत्यक्ष संपर्क से ज्ञान प्राप्त करने का अवसर मिलता है। दो नंबर इसका हो जाएगा। एक अध्यापक के रूप में विद्यालय शिक्षा समिति में आप सक्रिय भाग लेंगे। एक नंबर। यदि आपकी लॉटरी खुल जाए, यदि आपकी लॉटरी खुल जाए तो आप उसका कुछ भाग खर्च करेंगे, अच्छी पुस्तकों के क्रय पर खरीदेंगे, अच्छी पुस्तक खरीदेंगे। कक्षा में पाठ पढ़ाते समय अचानक कोई प्रश्न पूछता है जो उस समय उस प्रसंग से मेल नहीं खाता है तो आप क्या करेंगे? छात्र को आश्वस्त करेंगे कि पाठ समाप्ति के बाद उसकी शंका का समाधान किया जाएगा। चार नंबर।
सतहत्तर, सतहत्तर कहता है एक छात्र ने अपने आपके प्रश्न का जो उत्तर दिया है वह पाठ्यपुस्तक में नहीं है। अध्यापक के रूप में आप क्या करेंगे? हम उत्तर की समीक्षा कर छात्र के व्यक्तिगत समझ के लिए उसे शाबाशी देंगे। शिक्षण को रुचिकर और प्रभावशाली बनाने के लिए आवश्यक है आवश्यक है जीवन उपयोगी और व्यवहारिक उदाहरणों को प्रस्तुत करना। हम अपने अनुभव से जो उदाहरण सीखते हैं उसके द्वारा अगर हम उसे समझाएं तो ज़्यादा बेहतर ढंग से वो समझ सकता है। फिर कहता है सेवेंटी नाइन, सेवेंटी नाइन कहता है कक्षा शिक्षण तब अच्छा होता है जब छात्र प्रश्न पूछते रहते हैं। प्रश्न पूछते रहते हैं, इसका मतलब कक्षा में विद्यार्थी को रुचि है। अगर प्रश्न नहीं पूछते हैं इसका मतलब कि उनको रुचि नहीं ले रहे हैं। विकलांगों को सामान्य शिक्षा व्यवस्था में शिक्षित करना चाहिए क्योंकि, क्योंकि अस्सी का प्रश्न का ये है क्योंकि, क्योंकि वह उन्हें जीवन में अपने आप समायोजित करता है। दो नंबर इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा दो नंबर। इक्यासी, आपका स्वयं के प्रति विचार है मुझे फल की परवाह के बिना कार्य करते रहना, चार नंबर। उसके बाद बिरासी, बिरासी का आंसर हो जाएगा एक शिक्षक के रूप में आपका महत्वपूर्ण विचार है कठिन परिस्थिति में भी आत्मविश्वास बनाए रखना, तीन नंबर। जब आप कार्य करते हैं तो किस विषय पर अधिक सोचते हैं? कार्य की सफलता एवं असफलता पर, तीन नंबर। चौरासी नंबर कहता है आपसे कोई तर्क वितर्क करे तो आपका उसके प्रति कैसा दृष्टिकोण संभावित है? तर्क वितर्क करने वाले से कुछ सीखने की कोशिश करेंगे, तीन नंबर। अक्सर आप अपना काम निकालना चाहते हैं समय का सही सदुपयोग करके, समय का सही सदुपयोग करके। छियासी, बच्चों के विकास के लिए उपयोगी मानते हैं, बच्चों को विकास के लिए उपयोगी मानते हैं। बच्चों के सभी क्रियाकलापों पर विशेष ध्यान देना चाहिए तथा उसकी गड़बड़ियों को शीघ्र दूर करना चाहिए। उदंड छात्रों को आप सही मार्ग पर लाएंगे।
अच्छी शिक्षा देकर उन्हें सही मार्ग पर लाया जा सकता है। इसका आंसर हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा चार नंबर। अट्ठासी, अट्ठासी के यदि कोई छात्र आपसे प्रश्न पूछता है लेकिन आप उसका उत्तर अच्छी तरह नहीं जानते हैं, ऐसी स्थिति में आप क्या करेंगे? छात्र को बताएँ कि उसके प्रश्न का उत्तर मालूम करके आप उसे अगले दिन बता देंगे। चार नंबर। छात्रों में अनुशासन पैदा करने के लिए आप अनुशासन को जीवन से जोड़कर शिक्षण कराएंगे। चार नंबर। नब्बे, नब्बे कहता है छात्र प्रायः कक्षा में आपके द्वारा पढ़ाए गए विषय को ध्यान से नहीं सुनते हैं, तो उसके लिए आप उसके लिए उसकी शिक्षण शैली में सुधार करेंगे, विषय को और अधिक मनोरंजक बनाएंगे, उसकी रुचि की कमी का कारण जानेंगे, उपयुक्त सभी हो जाएगा। तीनों इसका सही है। मैं भी चित्रकथा के पात्र हैं। चूजा और बत्तख का बच्चा। 92 हाइकू जापानी जहाज के खिलौने बनाने की चित्रकला। हमें हिंदुस्तानी पुस्तक की विषय वस्तु है भारत की आज़ादी से संबंधित कविताएं। कड़ी कक्षा व्यवस्था के परिणाम स्वरूप बच्चे का विकास एक अनवरत प्रक्रिया बन जाता है, अपितु कृत्रिम खंडों में बढ़ जाता है। प्रोफेसर श्याम मेनन का ये कहना है। समर हिल है बाल सुधार गृह। हिंद स्वराज के लेखक, बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक हिंद स्वराज के लेखक महात्मा गांधी। उसके बाद संतानवे, संतानवे कहता है बोधित संवाद की स्वाध्याय सामग्री के आधार पर निम्नलिखित गलत जोड़े को पहचान कीजिए। संतानवे का शिक्षा में हेरफेर रवीन एक नंबर हो जाएगा। अंठानवे, अंठानवे का आंसर हो जाएगा, अंठानवे का आंसर हो जाएगा बिहार एक पिछड़ा राज्य है। निन्यानवे का आंसर हो जाएगा साक्षरता शिक्षित करने के साधनों में से एक है। साक्षरता अपने आप में शिक्षा नहीं है, यह कथन किसका है? श्री अरविंद का है। ये एक स्कूल का बयान कि छुटका मौलवी साहब कैसे शिक्षक थे? स्कूल के प्रधानाध्यापक। आंसर तीन हो जाएगा इसका। पूरे 100 प्रश्न को हमने कर दिया। अभी तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों को बताइए जिससे कि मेरा मनोबल बढ़ सके, आपको अच्छा अच्छा हम वीडियो डाल सके जिसकी सूचना आप तुरंत मिल सके आपको। इसके बाद हम तुरंत एक प्रैक्टिस सेट डालने जा रहे हैं। Thank you.